Hello friends, welcome to my channel we make winners. आज का हमारा टॉपिक है एक्टिव एंड passive voice. उसका सब टॉपिक है futureindefinitetense. वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज का हमारा टेंस है futureindefinitetense. Futureindefinitetense की पहचान ये होती है कि ये सेंटेंस जब भी हमारा activevoice में लिखा आपको दिखाई देगा तो उस केस में, उस टेंस में यानी उस सेंटेंस में आपको विल या शैल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिखाई देगी। ठीक है, futureindefinitetense की पहचान ये होती है कि इसमें विल या शैल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी होती है। अब अफर्मेटिव सेंटेंस की बात कर लेते हैं। futureindefinite के एक्टिव सेंटेंसेस को passivevoice में चेंज करने के लिए जो हमें फॉर्मूला चाहिए वो ये है। सबसे पहले हम यूज़ करते हैं ऑब्जेक्ट का, उसके बाद विल या शैल लगाते हैं। विल शैल के बाद बी का प्रयोग किया जाता है और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। फिर अगर हमारे कोई एक्स्ट्रा वर्ड हैं तो हम उनको यूज़ करेंगे, फिर बाई लगाएँगे और फिर सब्जेक्ट लगाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं एक सेंटेंस बनाकर। हमारा एग्जाम्पल दिया हुआ है the girl will sing a song. तो आप देख सकते हैं सेंटेंस हमारा activevoice में लिखा हुआ है और जैसा कि आपको बताया कि activevoice की जो पहचान होती है उसमें क्या होता है, विल या शैल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। तो आप देख सकते हैं विल के साथ सिंग दिया है, इसका मतलब सिंग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और विल हमारी हेल्पिंग वर्ब है। तो इसको बनाने का तरीका वही रहेगा, क्योंकि सेंटेंस हमारा सब्जेक्ट से शुरू हो रहा है द गर्ल से, तो क्या होगा, जो इसका ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट बन जाएगा और जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या उठाना चाहिए, ऑब्जेक्ट। और हमारा ऑब्जेक्ट क्या दिया गया है, आ सॉन्ग। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे आ सॉन्ग। अगर यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट आई या वी आएगा तो हम शैल लगाएँगे, यानी यहाँ हमारा अगर आई या वी आएगा तो हम शैल लगाएँगे, वरना क्या लगाएँगे, विल लगाएँगे। तो आप देख सकते हैं आ सॉन्ग आया है, इसलिए यहाँ पे हमें क्या लगाना है, विल. ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो हमारी विल या शैल है उसके बाद हमें ऐड करना है बी। फिर जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लगानी है। वर्ब हमारी सिंग दी है और सिंग की थर्ड फॉर्म होती है संग। अब हम लगाएँगे बाई और दे बदल जाएगा, द गर्ल बदल जाएगा द गर्ल में, क्योंकि जो हमारा नाउन होता है वो चेंज नहीं होता है, इसलिए इसको हम ऐसे ही लिख देंगे।
अब हमारा अगला तर, इसका जो तरीका है, टाइप है सेंटेंस का, वो नेगेटिव सेंटेंस है। नेगेटिव सेंटेंस भी अफर्मेटिव सेंटेंस की तरह ही होते हैं, बस इसमें आपको क्या दिखाई देगा, नॉट या नेवर दिखाई देगा। तो हमें नॉट या नेवर सेंटेंसेस में कहाँ लगाना है, विल या शैल के बाद क्या लगाना है, नॉट लगाना है, जो ऑलरेडी आपके एक्टिव सेंटेंसेस में लगा होगा। बी की पोजीशन पर ध्यान दीजिए, बी हमारा नॉट के बाद आएगा, यानी जो थर्ड फॉर्म होती है ना उसे जस्ट पहले भी आना चाहिए, जस्ट पहले। ठीक है, इसका भी सेंटेंस देखते हैं। सेंटेंस लिखा हुआ है the servant will not call him. तो इसमें भी हमें क्या उठाना चाहिए, सबसे पहले ऑब्जेक्ट उठाएंगे। ऑब्जेक्ट हमारे क्या लिखा है, हिम, और हिम का ऑब्जेक्टिव केस क्या, सॉरी हिम का सब्जेक्टिव केस क्या होता है, ही, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे ही। अब सब्जेक्ट के बाद हमें सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब लगानी है, यानी विल या शैल लगाना है। तो आपको बताया है अगर आई या वी आएगा तो शैल लगेगा, वरना क्या लगेगा, विल लगेगा। इसलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, विल। अभी क्या हमने किया है, सबसे पहले लिख लिया है हमने सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगा दी है। अब हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या दिखाई दे रही है आपको, नॉट दिखाई दे रहा है ना, तो हम लिखेंगे नॉट. नॉट भी लिख लिया। अभी क्या लगाना है, बी लगाना है। नेगेटिव सेंटेंस में नॉट के बाद बी लगाना है। फिर जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म लगानी है। वर्ब हमारी कॉल है और कॉल की थर्ड फॉर्म होती है कॉल्ड। अभी कोई एक्स्ट्रा वर्ड है नहीं तो हम लगाएंगे बाई, और जो सब्जेक्ट है उसका सब्जेक्टिव केस लगा लेंगे। सब्जेक्ट हमारा the servant है, वो नाउन है और वो बदलेगा नहीं, इसलिए हम लिख लेंगे the servant. इसके बाद हमारा इंट्रोगेटिव दिया है। इंट्रोगेटिव दो प्रकार के होते हैं, एक यस या नो टाइप होता है और दूस-, दूसरा डब्ल्यू एच टाइप होता है। सबसे पहले यस या नो टाइप देखते हैं। यस या नो टाइप में क्या होगा, जो हमारी हेल्पिंग वर्ब will या शैल थी ना, वो सेंटेंस में सबसे पहले आपको दिखाई देगा। जब अब वो सेंटेंस हमारे लिखे होंगे आपको activevoice में, तो भी आपको विल या शैल पहले दिखाई देगा। आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पे। तो अगर विल या शैल दिया है तो हम विल या शैल ही पहले रखेंगे। रखेंगे किसके अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो हम चलिए बनाते हैं सेंटेंस को। सेंटेंस हमारा लिखा है will they buy some books. तो आप देखिए सेंटेंस में जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो क्या है, सम बुक्स है। सम बुक्स के लिए तो हमें विल लगाना है, क्योंकि सेंटेंस हमारा यस या नो टाइप इंट्रोगेटिव था तो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होगा। ये देख लीजिए आप, will say शुरू है, इसका मतलब विल या शैल ही लिखा जाएगा। लिखा जाएगा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट हमारे लिखा था सम बुक्स, सम बुक्स के लिए लगेगा विल। फिर हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट हमारा है सम बुक्स। अब हमें क्या लिखनी है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखनी है ना। वर्ब की थर्ड फॉर्म से जस्ट पहले हमें लगा लेना है बी। फिर जो वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म, बाय की थर्ड फॉर्म होती है बॉट। अब ये कोई एक्स्ट्रा वर्ड है नहीं, वरना हम यहीं पे ऐड करते। डायरेक्टली जो हमारा सब्जेक्ट बच रहा है ना उसका ऑब्जेक्टिव केस लगाएंगे। तो पहले लगाएंगे हम बाई और फिर दे बदल जाएगा देम में, लास्ट में लगा लेंगे क्वेश्चन मार्क।
दूसरा टाइप हमारा W H type. W H type में क्या होता है, क्वेश्चन वर्ड पहले आता है। क्वेश्चन वर्ड आपको पहले दिखाई देगा, आप देख सकते हैं इसमें वाई दिखाई दे रहा है आपको पहले। अगर क्वेश्चन वर्ड से शुरू है तो हम क्वेश्चन वर्ड ही पहले लिखेंगे, यानी सबसे पहले सेंटेंस को जब बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, जो क्वेश्चन वर्ड है उसको लिखेंगे, यानी वाई है तो लिखेंगे वाई। उसके बाद विल है, यानी विल या शैल है तो विल या शैल ही लिखा जाएगा। लिखा जाएगा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ऑब्जेक्ट हमारे लिखा है अ लेटर, अ लेटर के साथ क्या लगना चाहिए, विल, तो हम लगा लेंगे यहाँ पर विल, फिर लिखेंगे अ लेटर। अभी क्या लगाएंगे, बी। बी की पोजीशनिंग पे ध्यान रखिएगा, जो हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है उससे जस्ट पहले लगेगी। राइट है, राइट की थर्ड फॉर्म होती है रिटर्न। फिर लिखेंगे बाई, she बदल जाएगा हर में, लास्ट में लगा लेंगे क्वेश्चन मार्क। अगर कोई सेंटेंस हमारा हु से स्टार्ट हुआ है तो क्या करेंगे, हु को बदल देते हैं बाई हुम में। उसके बाद क्या करना है, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग विल या शैल लगाना है। तो ऑब्जेक्ट हमारा द लेटर था, इसलिए लगाया जाएगा विल। उसके बाद द लेटर, फिर लिखेंगे बी, और जो हमारी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म, और हमारे रीड है और रीड की थर्ड फॉर्म रेड होती है, इसलिए इसको हम ऐसे लिख लेंगे। इसमें कोई सब्जेक्ट होता नहीं है और बाई हमने पहले ही लगा लिया है, इसलिए दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आपकी ये इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हो गए। इसके आगे आपके सामने कुछ एक्सरसाइज, कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इन सेंटेंसेस को आप लोग बनाइएगा और अगर इन सेंटेंसेस को बनाने में कोई दिक्कत आए तो फिर आप पूछ भी सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you so much.